फाफामऊ प्रयागराज एसएसपी और एसपी गंगापार के कुशल निर्देशन में मुठभेड़ के बाद पुलिस की गिरफ्त में आए बदमाश राजा बाबू के निशानदेही पर गुरुवार की सुबह एसपी गंगापार आईपीएस धवल जायसवाल की मौजूदगी में गंगापार के सभी थाने की पुलिस के अथक प्रयास से मनीष सरोज की लाश, जो गंगा नदी में पुल की कोठी में दबाकर फेंकी गई थी, पुलिस ने लाश को बरामद करके पोस्टमार्टम के लिए भेजा। इस दौरान घाट पर अफरा तफरी मची रही और फाफामऊ परिक्षेत्र में घंटों जाम लगा रहा। घाट पर बने कुछ महड़ों में अराजक तत्वों ने आग लगाकर माहौल बिगड़ने का प्रयास किया, पर पुलिस की सक्रियता और सख्ती से माहौल शांत रहा। गौरतलब है कि एक सप्ताह पूर्व फाफामऊ बेला कछार में दो पक्षों के बीच हुए फायरिंग के बाद लापता युवक की मंगलवार को दोपहर फाफामऊ बेला कछार पुल के नीचे गले की चेन और खून के निशान मिलने से हड़कंप मच गया। सूचना पाकर मौके पर पहुंची कई थाना की फोर्स ने चेन को कब्जे में लेकर लापता युवक की तलाश में गंगा में गोताखोर उतार दिए। देर रात तक युवक का कुछ पता नहीं चला था। जानकारी के मुताबिक एक सप्ताह पहले 16 दिसंबर देर रात फाफामऊ बेला कछार में सब्जी की खेती करने को लेकर वर्चस्व कायम रखने को लेकर पुराने फाफामऊ गांव के कुछ लोग और रसूलाबाद के लोगों में आपस में कई राउंड फायरिंग की गई थी। फायरिंग में मिथुन नाम के व्यक्ति को गोली लगी थी और मनीष लापता हो गया था। मिथुन की मां गुड्डी देवी की तहरीर पर शिवकुटी थाने में बारूद खाना रसूलाबाद के पांच लोगों के खिलाफ जानलेवा हमले का मुकदमा दर्ज हुआ था। मंगलवार को दोपहर में परिजन मनीष की तलाश कर रहे थे, तभी फाफामऊ चंद्रशेखर आजाद सेतु के नीचे मनीष के गले की जंजीर रेत में देखी तो और खोजबीन करनी शुरू की तो पास से कारतूस, खून के निशान भी दिखाई दिए, जिससे हड़कंप मच गया। सूचना पर एसपी गंगापार के निर्देशन में सोराव थाना प्रभारी आशुतोष तिवारी ने जंजीर को बरामद कर गोताखोर को बुलाकर देर रात गंगा में उतारकर गायब युवक की तलाश कराई। देर रात तक लापता युवक को खोजा नहीं जा सका। INBCN NEWS के लिए प्रयागराज से रवि चंद्रा की रिपोर्ट।